पोस्ट sales का फॉलोअप सबसे ज्यादा बेनिफिट पता है क्या देता है? आपके बिजनेस को 30 से 40% बढ़ा देती है। sales के लिए फॉलोअप के लिए सबसे इंपॉर्टेंट क्या है? मैं इस क्लोजिंग स्किल को अपने बिजनेस में हमेशा यूज करता हूं जब भी कोई ऐसी बड़ी Deal होती है। We are Metas Lifestyle, India's leading manufacturer of stainless steel modular kitchen, bathroom vanity, wardrobe and steel interior, offering franchisee showroom and dealership showroom pan India. You may contact my team. तो know the requirement and problem of your client. जब आप किसी भी क्लाइंट की प्रॉब्लम का राइट सॉल्यूशन देते हैं तो वो ये चाहता है कि ये बंदा मेरी हेल्प कर रहा है। आपको ना ये महसूस कराना है कि सामने वाले व्यक्ति को कि आप हेल्पफुल हैं उसके लिए, तो ज्यादा बेहतर तरीके से आप सेल भी कर देते हैं और उसको लगता भी है कि बेचने का प्रयास नहीं कर रहा है। नेक्स्ट, अंडरस्टैंड वाइजली इसकी कोई प्रॉब्लम है, कोई चीजें वो आपको बताना चाहता है। अच्छा, सेल्समैन की सबसे बड़ी प्रॉब्लम पता क्या है? वो थोपना चाहता है जबरदस्ती, अरे नहीं सर मैं बताऊंगा कौन सा बढ़िया है। तो जब वो ऐसा प्रयास करता है ना तो क्लाइंट कई बार मिस होने के चांसेस होते हैं। उसकी बात को वाइजली सुनो, समझो और उसकी जरूरत के हिसाब से सही तरीके से उसको गाइड करो। Next, suggest the best solution to the requirement और प्रॉब्लम। अगर उसकी कोई जरूरत है उसका बेस्ट सॉल्यूशन क्या है, या अगर कोई प्रॉब्लम है तो उसका सॉल्यूशन क्या है, उसकी रिक्वायरमेंट क्या है, इस बात को अच्छे से समझें। आस्क फॉर कंफर्मेशन। अभी एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम हम में से बहुत सारे लोगों के साथ है, क्लोजिंग स्किल्स की प्रॉब्लम है। हम जाते हैं, प्रपोजल बताते हैं, सब कुछ समझाते हैं, कहते हैं हाँ सर आप बता दीजिएगा, तो मैं कब बात करूं आपसे बताने के लिए? तो वो कहता है कि जब बात करना। <laughs> ये बड़ा इंपॉर्टेंट है क्लोजिंग। ये ज्यादातर बिजनेस ओनर की प्रॉब्लम है, वो सारा प्रपोजल, सारी बात सब कुछ समझा देंगे और Deal को ना ओपन छोड़ के आ जाएंगे। कितने लोगों को ऐसा लगता है कि वो ऐसा करते हैं? बता दिया सब कुछ, ठीक है सर, आधार कार्ड लगेगा, पैन कार्ड लगेगा, जीएसटी नंबर लगेगा, एक फोटो लगेगी, वही वाली जो आधार कार्ड में है, जो एक्चुअल से मैच नहीं कर रही है, आप ही हो ना उसमें, ठीक है सर तो भेज दीजिएगा। तो मतलब Deal को क्लोजिंग तक ले जाने के बाद अगर आपने क्लोज नहीं किया तो वो Deal आपसे मिस हो जाएगी। तो राइट तरीका क्या है? सर अभी दे दो, पांच मिनट लगेंगे, ऑफिस लेट है तो कोई बात नहीं ना, जब तक एक कप चाय बनवाओ सर। अब वो चाय बना रहा है तो पता है पंद्रह मिनट लग जाएंगे, इतने में आधार कार्ड पैन कार्ड सब लोड हो जाएगा। सर वो चेक अभी दिया है मैंने आप ही के मेंबर को, मुझे बाद में पता लगा अच्छा ये होती है क्लोजिंग स्किल्स, तो मैंने वो चीजें सीख ली। तो मैं सच बता रहा हूं, हम में से बहुत सारे बिजनेस ओनर ना क्लोजिंग स्किल्स में बहुत ढीले हैं। सब बताने के बाद उसको ओपन छोड़ देते हैं। ओपन नहीं छोड़ना है, अब तो सब बता दिया हमने, अब तो उसको नॉलेज दे दी है, अब वही नॉलेज का इस्तेमाल वो दूसरे सप्लायर के साथ करेगा। एक क्लाइंट को सबसे ज्यादा इंटेलिजेंट पता है कौन बनाता है? एक बिजनेस ओनर बनाता है। बिजनेस ओनर सब कुछ उसको पढ़ा देता है, फिर वही कहानी जाके वो दूसरे को बता देता है। जैसे हमसे बोलते हैं ना पांच लाख, किसी और ने कहा चार लाख, कहता तीन लाख में मिल रही है किचन, तुम कहते बनवा लो। बोल देते हैं कई बार गुस्से में या नहीं, पर ये नहीं बोलना है, क्योंकि बाद में वो क्लाइंट बोलता है यार बड़ा एटीट्यूड है, इस वजह से मैंने ली ही नहीं इनसे।
मैं पांच की भी ले लेता, मैं तो चेक कर रहा था कितना मार्जिन है उसमें। तो क्लोजिंग स्किल्स बहुत इंपॉर्टेंट है। जब आप अपने बिजनेस में आपको पता हो ना 20 मिनट का टाइम है, तो कम से कम 10 से 12 मिनट क्लोजिंग के लिए जरूर रखें और उठे ना। Ask for confirmation and close the deal. हम में से चीजें बताने के बाद कंफर्मेशन नहीं कहते हाँ सर, हमने ये सीखने के बाद हमने पता है क्या किया, सारी डिजाइन हो गई, सब कुछ हो गई, और अभी क्लाइंट कह रहा हाँ ठीक है, अभी वाइफ को भी दिखाऊंगा, हम क्लोजिंग वो निकाल लेते हैं रजिस्ट्रेशन फॉर्म, ऑर्डर फॉर्म। आप विश्वास माने, एक ह्यूमन साइकोलॉजी है, जैसे ही आप registration form, order form, closing form, जो भी आपका एक प्रोसेस है, तो हम क्या करते हैं, ऑर्डर फॉर्म निकालते हैं, भरना शुरू करते हैं, भाई साहब नाम बोलो, अब उसका ध्यान चला जाता है, अच्छा नाम, नाम रमेश शर्मा, भाई साहब पेमेंट कितनी लिखूं। मैं आपको बता रहा हूं रियल एग्जाम्पल है। मेरे साथ अगर कोई डील बैठ जाती है ना, मैं फटाक से फॉर्म ही निकालता हूं सीधा, सारी बातचीत पहले उसकी सुन ली, जैसे नील बटे सन्नाटा हुआ मैंने फॉर्म निकाला, भाई साहब किस नाम से ऑर्डर करना है। और ये स्किल ने मुझे हमेशा बेनिफिट दिया है। हम इस चीज में लूज हो जाते हैं, हम सोचते हैं यार बिजनेस ओनर है, अगला करेगा जब कर लेगा डील, हम फॉर्म निकालते ही नहीं है। ना भी होना आपके बिजनेस प्रोटोकॉल में कोई फॉर्म, तो बना लो एक फॉर्म, क्या यार नाम, mobile number, email ID, address, इतना तो फिर भी चाहिए आपको। तो फॉर्म बना के रखो, भर दो उसका फॉर्म फटाफट से, सर यहां साइन करो, अरे वाइफ भी देखेगा, दिखा देंगे सर, दोबारा कोई चेंज होंगे तो बता देंगे। मैं इस क्लोजिंग स्किल को अपने बिजनेस में हमेशा यूज करता हूं, जब भी कोई ऐसी बड़ी डील होती है जहां पर लगता है कि डील अगर चली गई तो बहुत बड़ा अमाउंट चला जाने वाला प्रॉफिट का। इनडायरेक्ट वे में प्रॉफिट ना होना भी एक लॉस ही होता है। तो क्लोजिंग स्किल्स में बहुत बढ़िया होना चाहिए। बहुत इंपॉर्टेंट है किसी भी बिजनेस में sales करने से पहले ना, sales का जो सिस्टम है उसको डेवलप करना होता है। Number one, art of follow of pre sale, माल बेचने से पहले फॉलो करना होता है। अच्छा, पोस्ट सेल भी होता है जिसमें हम कोई भी ज्यादातर काम नहीं करते हैं। तो प्री सेल क्या होता है, सबसे पहले अंडरस्टैंड नीड ऑफ क्लाइंट, उसकी जरूरत को अच्छे से समझो, suggest best solution as a consultant, not like a salesman. आप सही तरीके से उसको गाइड करेंगे, समझाएंगे तो उसको बातें समझ में आएंगी। कई बातों को ना मना भी करो उसकी चीज को। कितने लोग इंटीरियर डिजाइनर आर्किटेक्ट से मिले हैं कभी लाइफ में? मिले होंगे इंटीरियर डिजाइनर से। किसी इंटीरियर डिजाइनर को यहां बुला लो, उससे कहो वैसे भी इंटीरियर ओके है, कहते नहीं ये कलर कॉम्बिनेशन ही ठीक नहीं है। इंटीरियर डिजाइनर का काम क्या है? नया इंटीरियर करना। कहेगा वाह कितना प्यारा इंटीरियर है, कह देखा हमने डिजाइन किया है। तो वो कभी भी आपको, अब वो आप उसके लिए क्लाइंट नहीं बनेंगे, वो कमी बताएगा कि सर इस कॉम्बिनेशन में ना जो ये ब्लू फ्लावर है ये इस पे अच्छा नहीं लग रहा है, यहां पर या तो गोल्डन आना चाहिए था या ब्लैक लाइनिंग आनी चाहिए थी, ये कारपेट चेंज होगा। तो वो अपना बिजनेस जनरेट करता है। हमें लगता है इस क्लाइंट का सब कुछ ठीक है तो कोई बात नहीं यार, चलो छोड़ दो इसको। नहीं, उसको बताओ कि क्या कमी है। जब तक आप चीजों को निग्लेक्ट नहीं करेंगे या उसको नेगेटिवली बताएंगे नहीं ना, उसको समझ में भी नहीं आएगा। दस बातें अच्छी बता के कम से कम तीन कमी बता दो, वो आपको जरूर आपके साथ डील करने के लिए तैयार होगा, क्योंकि सात बार वो खुश हो चुका है। ये इंपॉर्टेंट है हर उस बिजनेस ओनर के लिए जो अपने बिजनेस में खुद एक sales रिप्रेजेंटेटिव के रूप में काम कर रहा है। Follow up until deal close, if not Then start from one. Next, सबसे इंपॉर्टेंट, जब भी आप sales के लिए फॉलोअप कर रहे हैं ना, sales के लिए फॉलोअप के लिए सबसे इंपॉर्टेंट क्या है? शो योर केयर, कि आप उस व्यक्ति को जो प्रोडक्ट या सर्विस देना चाहते हैं वो किस तरह से उसका लाभ ले सकता है, कैसे उसको बेनिफिशियल हो सकती है। उसके बाद improve experience and address problem. Sales को बूस्ट करने के लिए स्टेप्स बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप सही तरीके से sales को फॉलो अप करना सीख गए तो बिना कुछ किए जितनी लीड्स आपके पास हैं वही लीड्स आपके बिजनेस को 30 से 40% बढ़ा देती है। इसका मतलब कस्टमर एक्विजिशन कॉस्ट हमारी अपने आप घट जाती है अगर हमारी लीड ज्यादा कन्वर्ट हो जाए। यस और नो? ये तो बहुत सिंपल चीज है, सब समझते हैं इस बात को। So boost your sale and after sales follow up, हम में से 90% business owner after sales follow up नहीं करते। ये हमने एक कॉर्पोरेट कंपनी से सीखा कि जितना फॉलोअप वो पहले करते हैं ना, उतना ही फॉलोअप बाद में भी करते हैं। और उस फॉलोअप का फायदा क्या होता है? मैंने किसी से पूछा, हाँ भाई एक क्लाइंट को आपने 3 महीने तक फॉलो किया और Deal हो गई, कर Deal हो गई, बस बात खत्म, पैसा हमारे पास, माल उसके पास, हम अपने घर वो अपने घर, ऐसा सब बोलते हैं। जनरली यही वर्ड बोले जाते हैं कि भाई Deal हो गई, अब करे अब क्या, बात खत्म, माल उसके पास, पैसा हमारे पास। अच्छा कुछ लोग वो अपने घर में अपने घर, उसने सामान ले लिया, हमने पैसे ले लिए। नहीं, अगर आप पोस्ट sales का फॉलोअप भी सही से समझ लेना तो पोस्ट sales का फॉलोअप सबसे ज्यादा बेनिफिट पता है क्या देता है? आपकी रेकरिंग डिमांड जनरेट कर देता है कई बार। या एक एक्स्ट्रा बेनिफिट क्या देता है कि आपका जो एग्जिस्टिंग क्लाइंट है वो आपको बेटर रेफरेंसेस देना शुरू कर देता है। Number 1, express your gratitude कि सर आपके साथ Deal हुई और हमें बहुत अच्छा लगा, अगर आपके एक्सपीरियंस में कोई प्रॉब्लम है प्लीज एड्रेस अस, हमें बताएं। जब आप ये बात उससे पूछते हैं ना तो वो व्यक्ति आपको कई बार बता भी देता है आपकी सारी बात बहुत अच्छी है पर ये बात अच्छी नहीं लगी, ठीक है सर आपका जो फीडबैक है हम इसको इंप्रूव करेंगे और, और कोई कमी हो तो हमें बताओ। तो वो फीडबैक लेना बड़ा इंपॉर्टेंट हो जाता है। Ask for feedback, send article and videos. एक बार आपके कंज्यूमर का डेटा आपके पास आ जाए ना तो रेगुलर उसको अपडेट करें। रेगुलर अपडेट का मतलब नहीं रोज सुबह उठ के जय माता जी, जय श्री कृष्णा, हरे रामा हरे कृष्णा, ओम नमः शिवाय। आप भगवान शिव को मानते हैं, जरूरी नहीं दूसरा मानता हो। आप साईं बाबा को मानते हैं, जरूरी नहीं दूसरा मानता हो। आप शेरा वाली माता को मानते हैं, जरूरी नहीं दूसरा मानता हो। तो क्यों हम किसी की भावनाओं को आहत करें? आपने यदि किसी को कुछ भेजा है तो कुछ ऐसा भेजें जो उसके लिए वैल्यूएबल हो या कोई इंफॉर्मेशन हो। बहुत सारे लोग दूसरे के क्रिएटिव उठा के सुबह सुबह चिपका देते हैं और लिस्ट बना रखी है, ढाई सौ, तीन सौ, ढाई ढाई सौ की लिस्ट बना रखी है, सबको वही भेज देते हैं सुबह सुबह। तो उससे कभी आपको बेनिफिट नहीं होगा। विश्वास माने आपके पास जो ऐसे व्हाट्सएप आते हैं उनके नंबर बढ़ते जाते हैं, 30, 40, 50, 60, 90, 100, आप देखते ही नहीं है और एक साथ राइट स्वाइप करके उसको डिलीट कर देते हैं। यस और नो? तो आपका भी हो जाएगा ऐसे डिलीट। इसीलिए जरूरत क्या है, अपने बिजनेस से रिलेटेड इंफॉर्मेशंस, आर्टिकल्स, अपडेट उनको रेगुलर भेजते रहें। रेगुलर का मतलब नियम ना बांधे रोजाना। न्यू ईयर विश है, बर्थडे विश है, एनिवर्सरी विश है, 26 जनवरी है, 15 अगस्त है, दिवाली है, होली है, सिलेक्टेड डेज जो है उन पर तो जरूर करें। और अगर कोई नया अपडेट आया है तो वो इंफॉर्मेशन जरूर दें। अगर आप रोज इंफॉर्मेशन देंगे तो जिस दिन सच में अपडेट आएगा उस दिन वो आपकी इंफॉर्मेशन को नहीं देखेगा। इसीलिए रेगुलर उनको अपडेट करते रहें। Development of management skills. Problem क्या है, जब हम ट्रेडिशनल बिजनेस करते हैं तो मैनेजमेंट स्किल्स हमें विरासत के रूप में मिलती हैं, वो वाली जो उस समय की बेस्ट हैं और जो आज के समय पर आउटडेटेड हो चुकी हैं। जैसे मार्केटिंग स्किल्स, आज अगर आप किसी पुराने इंस्टीट्यूट ओनर से पूछेंगे ना तो बताएगा हम बोर्ड लगाते थे और बंद कर चुका है इंस्टीट्यूट। अगर आज चल रहा है तो इसका मतलब आज की मॉडर्न marketing strategy को अपना रहा है। अगर वो आउटडेटेड है और बंद हो चुका है तो वो आपको बताएगा बोर्ड लगाते हैं, होर्डिंग लगाते हैं, बल्क व्हाट्सएप कर, बल्क मैसेज करते हैं। लेकिन आज का समय ना बल्क मैसेज का है ना बोर्ड होर्डिंग्स का है, आज का क्या डिजिटल प्लेटफॉर्म का है। जितना ज्यादा डिजिटली आप अपने बिजनेस को डेवलप करेंगे उतना तेजी से आगे बढ़ेंगे।